Hello everyone, कैसे हैं आप सभी लोग। आज है 5 JANUARY और 5 JANUARY के कौन-कौन से current affairs के क्वेश्चंस आप सभी को पढ़ने हैं, सो उन सारे क्वेश्चंस का डिस्कशन आज हम इस वीडियो में करेंगे। आप सभी लोग इस वीडियो को शुरू होने से पहले लाइक शेयर ज़रूर करेगा ताकि और भी स्टूडेंट्स तक इस क्लास को जो है हम लोग पहुँचा सकें। सो चलिए आइए शुरू करते हैं। और पहला सवाल आपके सामने ये रहा कि वैश्विक परिवार दिवस किस दिन मनाया जाता है? 1 JANUARY, 31 अक्टूबर, 26 नवंबर या फिर हम लोग 1 जून को मनाते हैं। तो गाइज आपको बता दें ये जो ग्लोबल फैमिली डे है ये हम लोग हर साल 1 JANUARY वाले दिन मनाते हैं, यानी ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल आपके सामने सही जवाब हो जाता है। आगे आ जाते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट डेज है जिनसे अभी एग्जाम में क्वेश्चंस बने हैं। सो, पहला यहाँ पर हो जाता है वर्ल्ड एड्स डे, हम लोग मनाते हैं 1 दिसंबर वाले दिन। विश्व मृदा दिवस 5 दिसंबर को, विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून को, नेशनल स्टार्टअप डे 16 JANUARY को, मानव अधिकार दिवस 10 JANUARY को, विश्व आर्द्रभूमि दिवस 2 फरवरी को और विश्व ओजोन दिवस 16 सितंबर को मनाया जाता है। आगे आ जाते हैं अगले सवाल के ऊपर। जैसे 31 दिसंबर 2022 को भारत के सेवेंटी एट्थ ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो यहाँ पर आदित्य मित्तल है, कौस्तव चैटर्जी है, प्रणव आनंद है या फिर वी प्रणव हो जाएंगे। तो आपको बता दें कि अभी सिर्फ और सिर्फ मात्र 19 वर्षीय कौस्तव चैटर्जी हमारे इंडिया के सेवेंटी एट्थ ग्रैंड मास्टर बन चुके हैं और ये रहे कौस्तव चैटर्जी। आगे बढ़ जाते हैं अगले सवाल के ऊपर और ये कुछ इंपॉर्टेंट अवार्ड्स हैं जो कि अभी हाल फिलहाल में दिए गए, जैसे कि international film festival of Goa, Goa में पर्सनालिटी ऑफ द ईयर का अवार्ड गया है फेमस एक्टर चिरंजीवी को। तीसवा एजुथाचन पुरुषम पुरस्कार ए सेतुम माधवन को गया। बुकर अवार्ड 2022 शेन करुणा तिलक को, गौरव सम्मान 2022 अजीत डोभाल को, अटल सम्मान पुरस्कार प्रभु चंद्र मिश्रा को, तीसवा एकलव्य पुरस्कार स्वस्ति सिंह को और BBC sports personality of the year Beth Mead को गया है। आगे आते हैं, ढाका साहित्य महोत्सव का 10वां संस्करण 2023 में कब होगा? तो आप बताइएगा 5 से 8 फरवरी, 5 से 8 दिसंबर, 5 से 8 JANUARY या फिर 5 से 8 जून। सो गाइज अगर हम इस ढाका फेस्टिवल की बात करते हैं, इसको शुरू किया जाएगा 5 से 8 JANUARY में 2023 में, यानी कि अभी इसे शुरू किया जाएगा। सो, ये जो है आपका चला गया अभी। अगर हम बात करते हैं इस ढाका फेस्टिवल की, ये बिलोंग करता है बांग्लादेश से। बांग्लादेश की जो यहाँ पर आपकी, अ, कैपिटल है वो ढाका है और जो करेंसी है वो आपको टका देखने को मिलेगी। बांग्लादेश की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ की जो पीएम है वो हो जाएंगी आपकी शेख हसीना। आगे आते हैं और अगला सवाल आपके सामने ये रहा कि भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो कहाँ पर बनाई जा रही है? तो आपको बता दें कि ये जो भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो है इसको बनाया जा रहा है वेस्ट बंगाल की कैपिटल कोलकाता में। अगर हम इस, अ, मेट्रो की बात करते हैं तो अगर आप इस मेट्रो से सफ़र करेंगे तो ये 1 घंटे का सफ़र आप सिर्फ और सिर्फ 1 मिनट के अंदर ही तय कर सकते हैं।
और इसमें जो है काफ़ी करोड़ों की लागत लगाई जा रही है और बोला जा रहा है कि दिसंबर साल 2023 के अंत तक ये मेट्रो बनकर तैयार हो जाएगी। आगे बढ़ते हैं अगले सवालों के ऊपर, जैसे छठी वंदे भारत एक्सप्रेस नागपुर से बिलासपुर तक चलाई जा रही है। सातवीं वंदे भारत एक्सप्रेस का इनाग्रेशन पश्चिम बंगाल से हुआ। गति शक्ति विश्वविद्यालय के कुलपति अश्विनी वैष्णव हैं। भारत में पहली ट्रेन शुरू हुई 1853 मुंबई से थाने तक। विश्व की सबसे लंबी यात्री ट्रेन स्विट्जरलैंड ने जो है बना दी है। ईट राइट सर्टिफिकेशन की अगर हम बात करते हैं तो ये भोपाल रेलवे स्टेशन को मिला और रेलवे केंद्रीय मंत्री तो वो आपके अश्विनी वैष्णव हैं। आगे आ जाते हैं अगले सवाल पे, तो देखिए 2023 से 25 की अवधि के लिए भारतीय रिजर्व bank के मध्यम अवधि की रणनीति की रूपरेखा जिसका नाम डैश है, श्रीकांत, श्री शक्तिकांत दास गवर्नर भारतीय रिजर्व bank द्वारा करी गई। तो आपको बता दें कि जो मीडियम टर्म स्ट्रैटेजी फ्रेमवर्क है, यानी यह बोला जा रहा है कि अभी जो भी गोल्स वगैरह ये लोग सेट करते हैं उसे कम से कम समय में जो है एकदम बढ़िया सी जो स्ट्रैटेजी बना के हमें क्या करना है, अपने गोल्स को अचीव करना है। और इसे किसके अंदर रखा गया है, उत्कर्ष 2.0 के अंदर। आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आते हैं कि किस वर्ष को बाजरा का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया गया, 2025, 2024, 2022 या फिर 2023। तो अभी यूनाइटेड नेशंस के द्वारा बोला जा रहा है कि 2023 को हम मिलेट ईयर घोषित करेंगे और इन्होंने इसे घोषित भी कर दिया है। अगला सवाल ये है कि भारत और किस देश के बीच में 16 से 26 JANUARY 2023 तक पहला द्विपक्षीय हवाई युद्ध अभ्यास वीर गार्जियन 23 आयोजित किया जाएगा। तो आप लोग याद रखिएगा कि ये जो आयोजित किया जाएगा ये है जापान के साथ, यानी ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। ऑस्ट्रिया हिंद भारत ऑस्ट्रेलिया के बीच में, टेबल टॉप बांग्लादेश के साथ, हैंड इन हैंड चाइना के साथ, शक्ति वरुण और गरुण फ्रांस के साथ, इंडो इंड इंडो कॉर्पेट इंडोनेशिया के साथ, जिमैक्स जापान, नोमेडिक एलिफेंट मंगोलिया, पूर्वी पुल ओमान के साथ हम लोग करते हैं, यानी कि ईस्टर्न ब्रिज ओमान के साथ होती है। आगे क्वेश्चन पे आते हैं कि उत्तर प्रदेश के किस जिले में पहला गौ अभ्यारण्य बनाया जा रहा है, बरेली, बिजनौर, बुलंदशहर या फिर मुजफ्फरनगर। सो, अगर हम बात करते हैं ये जो बनाया जा रहा है ये आपके मुजफ्फरनगर में मनाया जा रहा है, यानी ऑप्शन नंबर डी सही है। अगले सवाल पे आएंगे, ऐसा कौन सा देश है जिसमें फरवरी में तेरहवीं विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यू टी ओ मंत्री स्तरीय बैठक की मेजबानी करेगा? तो आपको ये पता होना चाहिए कौन करने वाला है, यू ए ई करेगा। कौन करेगा? यू ए ई यहाँ पर इसकी मेजबानी करने वाला है। ये कुछ ऐसे सम्मेलन है जो कि हाल फिलहाल में हुए हैं, जैसे गैस्टक मिलान इटली में हुआ, टू प्लस टू मंत्री स्तरीय वार्ता 2022 टोक्यो में हुई है, बारहवां विश्व संगठन मंत्री स्तरीय सम्मेलन जिनेवा स्विट्जरलैंड में हुआ, चौदहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन चीन में हुआ, सेमिकॉन इंडिया कॉन्फ्रेंस 2022 बेंगलुरु में हुई है, आसियान भारत शिखर सम्मेलन कंबोडिया में और तीसरा मंत्री स्तरीय नो मनी फॉर टेरर सम्मेलन नई दिल्ली में आयोजित किया गया है। सो गाइस ये था आज का अपना सेशन। आई होप आपको सेशन काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा और ये क्वेश्चंस आपके लिए हेल्पफुल रहेंगे। सो, इसी तरह हमारे सेशन को अटेंड करते रहिए। डेली सुबह पाँच बजे आपका सेशन लाइव हो जाता है और अब हम लोग मिलेंगे अपने नेक्स्ट सेशन में। Thank you so much and have a nice day.